ज़़ साहब जो बृनदा बन वाले थे वो क्यूं बिरक्त हो गए पतनी ने कहा कि अरे भाई चलो एक एक केवट की गवाही देने के लिए भगवान गवाह बनके चले गए थे कोट में केवट ने सेठ का रूपिया लोटा दिया था रूपिया लेने के बाद भी सेठ ने कोट में केस कर दिया कि इस केवट ने मेरा पैसा नहीं लोटाया जद साहब ने केवट से पूछा कि तुम ने रूपिया लोटाया तो वहाँ पर कौन था केवट बुला तीन लोग थे कौन सेठ जी मैं और मेरे राम जी थे मेरे रगुनाज जी थे वहाँ पर जट समझाओ रगुनाज जी नाम का कोई आदमी होगा अगली तारिक पर रगुनाज जी के आने का गवाही देने के लिए संबन भिजवा दिया जट साहब ने अब कोट का संतरी पहुचा गाओं में केवट जी गाओं में रगुनाज जी कहा है रगुनाज जी कहा है रगुनाज जी हो तब न मिले एक आदमी ने कहा देखो रगुनाज नाम का आदमी तो नहीं है रगुनात जी का मंदीर एक है जहां केवट रहता है मंदिर के बाहर पुजारी जी बैठे थे संत्री ने पूछा कि रगुनात यहीं रहता है क्या पुजारी जी बुले हाँ भीतर रहते है यह पकड़ो उसके नाम का संबन है इतने तारीकों गवाही देने पहुंचे जा हाकुर जी के चरणों में रखकर बोले प्रभू आज तक आपके लिए मिठाई आया आज तक आपके लिए आभोशन आये आज तक आपके लिए वस्त्र आया पहली बार प्रभू आपके नाम का कोट से संबन आया है और बहुत विश्वास करके उस किवट ने जज के सामने आपका नाम लिया होगा प्रभू उसका विश्वास तूटने मत दिएगा जिस दिन तारिक थी न उस दिन पंडित जी सबसे सुंदर कपड़ा ठाकुर जी को पहिना है क्यों आज ठाकुर जी कोट में पहुँचेंगे तो भगवान सुंदर लगने चाहिए भगवान फटा पुराना कपड़ा पहिने लाटरी पकड़े बुढ़ा स्वरूप बनाके हाथ उपर करके हम अहीं रगुनात है पहुँच गये और ऐसी गवाही दिए कि पहली हीरिंग में केस समाप्त सेट को सजा हो गई केस तो समाप्त हो गया लेकिन ज़़ सहाब डिश्टर्ब हो गया सोचने लगे भाई आज तक तो ऐसा कोई गवाह आया ही नहीं जो एक अही बार में केस को ही समाप्त कर दे कोड से निकल के अपने चिंबर में गये अक्केवट को बुला कर बिठाए बोले यह बताओ कहां रहते हो तुम राखुनाथ जी के मंदिर में मैं रहता हूँ तो ज़त सहाब बोले क्यों जो राखुनाथ आये थे बहुती जी जी तो उनको लगा कि वो मंदिर बनवाएं होंगे तो जजज साह बोले लेकिन तो गरीब लग रहे था लग नहीं रहा था क्यों मंदिर बनवाएं होंगे केवट ने कहा प्रभू वो मंदिर बनवाने वाले रगुनात जी नहीं थे मंदिर के भीतर बैठने वाले रगुनात जी आये थे जज की मतिय हरा गई हो कापने लगा संत्री को बुला कर बुला शही सही बताना तुमने किसको संबन दिया था बुला सर माप करियेगा सर रखुनात नाम का आदमी नहीं मिला रखुनात जी का मंदिर था मंदिर में पुजारी जी को देके चला आया था मैं तो जो आये थे वही पुझारी जी नहीं थे दूसरे थे जज को पूरी बात समझ में आ गए घर गया और दर्वाजा बंद करके जज साहव रोने लगे पत्नी ने आकर पूछा क्यों रो रहे हो पूरी बात बताए पत्नी ने कहा है इसमें रोने की कौन सी बात है आरे मान लो धोखे में ही दर्शन हुआ तुम तो भागयशाली हो तुमको दर्शन तो मिला नाचना चाहिए बोले इसलिए नहीं रो रहा हूं कि रामदी चले गए इसलिए नहीं रो रहा हूं मैं इसलिए रो रहा हूं अरे कुर्शी पे बना जज मैं बैठा रहा जगदीश्ट खड़े समझाते रहे जिनकी अदालत में पूरी दुनिया जाकर खड़ी होती है आज उनको मैंने अपनी अदालत में खड़ा करा है ऐसा बैराग्य छड़ा हो जजज साहब को उसी समय रिजाइन दिये सब घर परिवार छोड़ कर चले गए ब्रिंदावन और ऐसा कहते हैं जब तक थे कभी बैठे नहीं ब्रिंदावन खड़े रहें लोग कहते थे बैठे क्यों नहीं आप मुले मेरी यही सजा है मैंने भगवान को अपनी अदालत में खड़ा कराके रखा था अब मैं भगवान के धान्म में जब तक जीवित रहुँगा तब तक मैं खड़ा रहुँगा अब मैं बैठूंगा नहीं कर दे भगवान किसी रूप में आ सकते हैं माईबा आपकी आफ्था वैसी होनी चाहिए